Hello everyone, welcome to my channel. Last time हमने पढ़ा था biodiversity के बारे में, जिसमें हमने पढ़ा था जेनेटिक डाइवर्सिटी, स्पीशीज डाइवर्सिटी और इकोसिस्टम डाइवर्सिटी के बारे में। साथ ही साथ हमने पढ़ा था अल्फा, बीटा और गामा डाइवर्सिटी के बारे में और इंपॉर्टेंस ऑफ biodiversity के बारे में। तो आज हम पढ़ेंगे biodiversity से रिलेटेड एक और टॉपिक जिसे हम कहते हैं Hotspot ऑफ biodiversity. तो आज के इस टॉपिक में हम पढ़ेंगे hotspots ऑफ biodiversity होते क्या हैं और ऐसे कौन से वो क्राइटेरिया हैं जिनके बेसिस पर किसी पर्टिकुलर एरिया को Hotspot ऑफ biodiversity का दर्जा दिया जाता है। और साथ ही साथ हम जानेंगे उन hotspots ऑफ बायोडाइवर्सिटीज के बारे में जो हमारे इंडिया में पाए जाते हैं। तो सबसे पहले हम बात करें hotspots ऑफ biodiversity के कंसेप्ट की, तो ये जो कंसेप्ट था hotspots ऑफ biodiversity, ये दिया था नॉर्मन मायर्स ने 1988 में। ये जो hotspots ऑफ biodiversity होते हैं ये ऐसे एरियाज होते हैं जो biodiversity रिच एरियाज होते हैं और इनमें हाई नंबर ऑफ स्पीशीज जो हैं पाई जाती हैं। ये जो hotspots ऑफ biodiversity हैं ये ऐसे एरियाज हैं जहां पर हाई स्पीशीज रिचनेस होती है, जिसका मतलब है large number of species per unit area जो है वो पाई जाती हैं और साथ ही साथ हाई स्पीशीज एंडेमिज्म होता है, जिसका मतलब हुआ कि जो स्पीशीज इन hotspots में पाई जाती हैं वो दुनिया में और कहीं भी नहीं पाई जाती हैं। और आपको मैं बता दूं कि ये जो hotspots हैं पूरे वर्ल्ड का 2.5% ज्योग्राफिकल एरिया जो है कवर करती हैं, जो कि किसी टाइम पर 16% होता था। और इन hotspots में वर्ल्ड की 50% वास्कुलर प्लांट्स की जो स्पीशीज हैं वो पाई जाती हैं। अब बात करते हैं उस क्राइटेरिया की जिसके बेसिस पर किसी पर्टिकुलर एरिया को Hotspot का दर्जा दिया जाता है। तो ऐसे दो स्ट्रिक्ट क्राइटेरियाज हैं जिनके बेसिस पर किसी पर्टिकुलर एरिया को Hotspot का दर्जा दिया जाता है। तो वो है स्पीशीज, एक है स्पीशीज एंडेमिज्म और दूसरा है डिग्री ऑफ थ्रेट। तो स्पीशीज एंडेमिज्म की बात करें तो किसी भी पर्टिकुलर एरिया को तब Hotspot का दर्जा दिया जाएगा जब लगभग उसमें 1500 वास्कुलर प्लांट्स की एंडेमिक स्पीशीज प्रेजेंट हों। और दूसरे नंबर डिग्री ऑफ थ्रेट की बात करें तो उस एरिया का लगभग 70% जो ज्योग्राफिकल एरिया है वो है, या हैबिटेट है वो खत्म हो चुका हो, तब जाकर उस एरिया को हम जो है Hotspot का दर्जा देते हैं। और मैक्सिमम hotspots जो हैं वो इस क्राइटेरिया से एक्सीड करते हैं, यानी ये जो लिमिट्स हैं इनसे ज़्यादा उनका जो है लॉस हो चुका है। अब फॉर एग्जांपल हम बात करें सुंडालैंड Hotspot की जो साउथ ईस्ट एशिया में पाया जाता है और साथ ही साथ एंडीज Hotspot की, तो इनमें लगभग 15,000 वास्कुलर प्लांट्स की जो स्पीशीज हैं वो पाई जाती हैं, जबकि क्राइटेरिया सिर्फ 1500 स्पीशीज का है। अब हम बात करते हैं पूरे वर्ल्ड की। पूरे वर्ल्ड में लगभग 36 hotspots पाए जाते हैं, जिनमें से 4 hotspots हैं जो वो इंडिया में पाए जाते हैं। और आपके इंफॉर्मेशन के लिए बता दूं तो लेटेस्ट जो एडिशन है वो है नॉर्थ अमेरिकन कोस्टल प्लेन्स, जो कि नया एक 36 Hotspot है जो इस लिस्ट में ऐड हुआ है।
अब बात करते हैं उन चार hotspots की जो इंडिया में पाए जाते हैं। तो इंडिया में जो चार hotspots पाए जाते हैं वो हैं हिमालयन Hotspot, दूसरा है इंडो बर्मा रीजन और तीसरा है सुंडालैंड्स और चौथा है वेस्टर्न घाट्स और श्रीलंका। अब हम इन चारों hotspots के बारे में एक एक करके पढ़ेंगे। तो सबसे पहले हम बात करते हैं हिमालयन hotspots की। तो ये जो हिमालयन hotspots हैं यहाँ पर वर्ल्ड की हाईएस्ट माउंटेन्स देखने को मिलती हैं। फॉर एग्जांपल जो माउंट एवरेस्ट है वो भी हिमालयन hotspots में पाई जाती है। और ये जो हिमालयन Hotspot हैं यहाँ पर बहुत ज़्यादा एल्टीट्यूडनल वेरिएशन देखने को मिलती है, जिसकी वजह से यहाँ बहुत अलग-अलग तरह के इकोसिस्टम्स देखने को मिलते हैं। और इन अलग-अलग तरह के इकोसिस्टम्स की वजह से यहाँ पर बहुत ज़्यादा biodiversity भी देखने को मिलती है। और हम बात करें अलग-अलग तरह के इकोसिस्टम्स की तो जैसे कि एलुवियल ग्रासलैंड्स हो गए, सब ट्रॉपिकल ब्रॉडलीफ फॉरेस्ट हो गए और अल्पाइन मीडोज जैसे इकोसिस्टम्स भी जो है हिमालयन hotspots में देखने को मिलते हैं। और ऐसा देखा गया है कि 6000 मीटर्स के एल्टीट्यूड पर भी वास्कुलर प्लांट्स की जो स्पीशीज है वो पाई जाती हैं। और ये जो हिमालयन hotspots हैं यहाँ पर 10,000 से ज़्यादा जो वास्कुलर प्लांट्स हैं उनकी स्पीशीज जो पाई जाती हैं और जिनमें से वन थर्ड वास्कुलर प्लांट्स की जो स्पीशीज है वो एंडेमिक हैं, यानी वो कहीं और देखने को नहीं मिलती हैं। और ये जो हिमालयन Hotspot है ये काफ़ी सारी कंट्रीज में फैला हुआ है, जैसे कि पाकिस्तान, इंडिया, नेपाल, तिब्बत, भूटान और म्यांमार। हिमालयन Hotspot में एशिया की लार्जेस्ट बर्ड स्पीशीज देखने को मिलती हैं, जिनमें से कुछ एंडेंजर्ड बर्ड स्पीशीज भी हैं, जैसे व्हाइट बिल्ड हिरॉन हो गया और हिमालयन वल्चर हो गया। अब बात करते हैं इंडो वर्मा Hotspot की। तो ये जो इंडो वर्मा Hotspot है ये काफ़ी सारी कंट्रीज में जो है देखने को मिलता है, जैसे कि India, Myanmar, Thailand, Vietnam, Cambodia, South China और लाओस। ये जो इंडो वर्मा Hotspot है ये दो मिलियन स्क्वायर किलोमीटर से ज़्यादा का एरिया जो है कवर करता है और इतने बड़े एरिया होने के कारण यहाँ पर बहुत ज़्यादा अलग-अलग डिफ टाइप्स के जो है लैंडस्केप्स पाए जाते हैं, अलग-अलग तरह के क्लाइमेटिक पैटर्न्स पाए जाते हैं, अलग-अलग तरह के हैबिटेट पैटर्न्स पाए जाते हैं और अलग-अलग तरह के इकोसिस्टम्स देखने को मिलते हैं, जिसकी वजह से यहाँ बहुत ज़्यादा biodiversity देखने को मिलती है। और ये जो इंडो वर्मा Hotspot है ये फ्लावरिंग प्लांट्स के इवोल्यूशन का एक्टिव एरिया है और यहाँ पर काफ़ी सारे क्रॉप प्लांट्स हैं जो ओरिजिनेट हुए हैं और यहाँ पर काफ़ी सारे एनिमल स्पीशीज देखने को मिलती हैं, जैसे कि मंकीज, लंगूर्स और गिबन्स। और ये जो इंडो वर्मा Hotspot है यहाँ पर तेरह सौ से भी ज़्यादा बर्ड स्पीशीज जो हैं देखने को मिलती हैं, जिनमें से काफ़ी सारी थ्रेटन्ड बर्ड स्पीशीज भी जो है इंडो वर्मा रीजन में देखने को मिलती हैं। और जो कुछ थ्रेटन्ड बर्ड स्पीशीज जैसे कि व्हाइट ईयर्ड नाइट हिरॉन हो गया और ऑरेंज नेक्ड पार्ट्रिज हो गया, ये जो है इंडो वर्मा रीजन में देखने को मिलते हैं। और इंडो वर्मा रीजन में लगभग 13,500 जो है वास्कुलर प्लांट्स की स्पीशीज भी देखने को मिलती हैं, जिनमें से लगभग आधी जो वास्कुलर प्लांट्स की स्पीशीज हैं वो एंडेमिक हैं। और ये जो इंडो वर्मा रीजन है ये world highest fresh water species जो है उन्हें भी सपोर्ट करता है। अब बात करते हैं सुंडालैंड Hotspot की। तो ये जो सुंडालैंड Hotspot है ये काफ़ी सारी कंट्रीज में फैला हुआ है, जैसे मलेशिया, इंडिया, सिंगापुर, फिलीपींस और ब्रुनेई। और इंडिया की बात करें तो इंडिया के निकोबार आइलैंड्स जो हैं वो सुंडालैंड Hotspot में आते हैं। और ये जो सुंडालैंड Hotspot है यहाँ पर अलग-अलग तरह के इकोसिस्टम्स देखने को मिलते हैं, जैसे कि मैंग्रोव्स, सीग्रास बेड्स और कोरल रीफ्स। और यहाँ पर लगभग 25,000 से भी ज़्यादा वास्कुलर प्लांट्स की स्पीशीज देखने को मिलती हैं, जिसमें से 60% वास्कुलर प्लांट्स की जो स्पीशीज हैं वो एंडेमिक हैं। और वर्ल्ड का लार्जेस्ट फ्लावर जो कि रफ्लेशिया है वो भी सुंडालैंड Hotspot में देखने को मिलता है। और वर्ल्ड के जो लार्जेस्ट आइलैंड्स हैं उनमें से सुमात्रा और बोर्नियो नाम की जो आइलैंड्स हैं वो भी हमारे सुंडालैंड Hotspot में देखने को मिलते हैं। काफ़ी सारे एनिमल्स जैसे कि डॉल्फिन्स, टर्टल्स, वेल्स और क्रोकोडाइल्स जैसे एनिमल्स जो हैं वो भी सुंडालैंड Hotspot में देखने को मिलते हैं। और काफ़ी सारी ह्यूमन एक्टिविटीज़ हैं जैसे कि पोचिंग हो गया, हैबिटेट डिस्ट्रक्शन हो गया, वाइल्ड, वाइल्ड ऑर्गेनिजम्स की जो ट्रेड होती है जैसे कि टाइगर्स, मंकीज और टर्टल्स की ट्रेड होती है, चाहे वो फूड के लिए हो या मेडिसिन के लिए हो, इंडस्ट्रियल फॉरेस्ट्री हो गई, इन सभी एक्टिविटीज़ की वजह से जो है ये जो सुंडालैंड Hotspot है दिन ब दिन कम होता जा रहा है और यहाँ की biodiversity कम होती जा रही है। अब बात करते हैं वेस्टर्न घाट्स Hotspot की। ये जो वेस्टर्न घाट Hotspot है ये दो कंट्रीज में पाया जाता है, सबसे पहले इंडिया और दूसरा श्रीलंका। और जब हम इंडिया की बात करें तो ये जो Hotspot है ये चार स्टेट्स में पाया जाता है, महाराष्ट्र, तमिलनाडु, केरला और कर्नाटका। और हमारा, हम जैसे कि जानते हैं कि ह्यूमन पॉपुलेशन दिन ब दिन बढ़ती जा रही है, तो ये जो पॉपुलेशन प्रेशर है इसकी वजह से ये जो Hotspot है दिन ब दिन कम होता जा रहा है। और इस पॉपुलेशन के बढ़ने की वजह से एग्रीकल्चरल फील्ड की डिमांड जो है वो दिन ब दिन बढ़ती जा रही है और साथ ही साथ टिम्बर की डिमांड जो है वो भी दिन ब दिन बढ़ती जा रही है, जिसकी वजह से ये Hotspot दिन ब दिन कम होता जा रहा है। और ये जो Hotspot है ये फेमस है एक एंडेंजर्ड स्पीशीज, एनिमल स्पीशीज के लिए, जो है लॉयन टेल्ड मकाक।